नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। देखिए, अब होली का त्योहार नजदीक आने वाला है, सभी होली के त्योहार में जुट चुके हैं। होली कैसे मनाई जाएगी इस पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन हम अक्सर बात करते हैं पॉलिटिकल ही, तो आज भी बात पॉलिटिकल ही करेंगे। सभी होली के त्योहार की तैयारियों में जुट चुके हैं सिवाय BJP के। हम BJP इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अगले साल चुनाव होने हैं 2024 में, सभी तैयारियां कर रहे हैं, चाहे तमाम जितने दल हों, होली मिलन समारोह हो रहा है, लेकिन BJP अलग तैयारी कर रही है। 2024 में कैसे अबीर गुलाल खिला जाए, कैसे जीत का जश्न मनाया जाए, उसकी तैयारी BJP अभी से ही कर रही है। इस साल की होली की तैयारी नहीं करी है, वो अगले साल की होली की तैयारी कर रही है कि कैसे अगले साल जो बिसात बिछेगी, Mahagathbandhan एक तरफ जहां तैयार है, सात दलों का Mahagathbandhan बनकर तैयार है, तो BJP कैसे लोहा ले, कैसे BJP को जीत हासिल मिले। और आपने देखा है, Sanjay Jaiswal तुम्हारे साथ हैं, आपने देखा है आरसीपी सिंह, उपेंद्र कुशवाहा, कल Meena Singh चली गई, क्या आगे अभी और झड़ी लगनी है और BJP की इस तैयारी को कैसे देखते हैं?
देखिए आलोक, मैं आपकी इस बात से सहमत नहीं हूं कि BJP होली नहीं मना रही है।
हम्म।
BJP भी होली मना रही है और पूरी ताकत के साथ मना रही है।
हम्म।
होली मनाने में भी Mahagathbandhan पिछड़ी हुई है।
जी।
आपने आज ही देखा रविशंकर प्रसाद ने इतना बड़ा जश्न किया, इसके पहले आर के सिन्हा ने किया, तो होली मिलन में भी भाजपा आगे है।
जी। जी। जी।
और जैसा आपने कहा, देखिए फर्क यह है BJP और Mahagathbandhan कि BJP दिन रात चुनाव के बारे में सोचती है, हर समय 24/7 तैयारी चलती रहती है।
हम्म। हर समय, तैयारी चलती रहती है, हम्म।
और Mahagathbandhan जो है और जो इसके नेतागण हैं वो गुमान में जीते हैं कि मैं हूं तो सोचना क्या है, हम तो मिल ही गए हैं, लेकिन हम मिल गए हैं, जनता कहां है और जनता को जो प्रतिनिधित्व करने वाले नेता हैं वे कहां हैं, कहां जा रहे हैं, इसके बारे में कितने फिक्रमंद हैं, यह Mahagathbandhan में कमी दिखती है।
हम्म। हम तो मिल ही गए हैं, हम्म। हम्म। जी।
देखिए साफ तौर पर कहें, मैं बार-बार कहता हूं कि एक-एक सीट के लिए BJP बिसात बिछाती है, एक-एक सीट के लिए।
हम्म।
ये तो लोकसभा का चुनाव है, नरेंद्र मोदी का चुनाव है, और सिर्फ अपने उम्मीदवारों के माध्यम से नहीं, वैसे उम्मीदवारों के माध्यम से भी जो विरोधियों को परास्त करने में सहूलियत का रास्ता बना सके।
हम्म। जी। हम्म।
यदि हम Mahagathbandhan और विशेषकर Nitish Kumar और ललन सिंह के आरोपों को ही मान लें, तो आपने देखा 2020 में चिराग पासवान का इस्तेमाल कैसे किया गया।
जी।
यह Nitish Kumar और ललन सिंह आरोप लगाते रहते हैं। वैसे चिराग पासवान तो कहते हैं कि मैं मोदी का हनुमान था, मोदी का हनुमान हूं।
हम्म।
तो देखिए बिसात बिछाने में आपने हिमाचल प्रदेश में देखा था कि एक बागी उम्मीदवार मैदान में आया तो नरेंद्र मोदी ने स्वयं फोन किया।
हम्म।
और बिहार में क्या हो रहा है, आपने सीमांचल में, पूर्णिया में, रंगभूमि मैदान में इतनी बड़ी रैली की Mahagathbandhan की।
लालू यादव भी संबोधित किए वर्चुअल माध्यम से, लेकिन आप कहां गए?
जी।
आपका ध्यान किधर है? आपका ध्यान मुसलमान मतदाताओं की तरफ है और सीमांचल।
हम्म।
BJP जानती है कि सीमांचल में Mahagathbandhan को पंक्चर करने के लिए ओवैसी ही काफी है।
हम्म।
आपने देखा किस तरीके से गोपालगंज विधानसभा के उपचुनाव में, आपने देखा किस तरीके से कुर्ने के विधानसभा के उपचुनाव में ये ओवैसी फैक्टर, फिर सीमांचल में, सीमांचल में तो मुसलमान मतदाताओं का बंटवारा यदि ओवैसी ने कितने भी प्रतिशत में कर दिया तो साफ तौर पर, मैं कल ही एक व्यक्ति से मिला था, Mahagathbandhan के बड़े नेता हैं, वे कह रहे थे कि देखिए जब से BJP का जोर चला है, अब हर रोज मंदिर बनता है, हर रोज पूजा होता है और इसके लिए चंदा देना होता है।
हम्म। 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 हम्म।
ठीक है, ये Mahagathbandhan के नेता कर रहे थे, कह रहे थे।
जी जी जी।
तो सोचिए उधर की तैयारी कैसी है।
जी।
और आपने देखा कि किस तरीके से, देखिए Mahagathbandhan में एक परेशानी यह भी है, बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं, आरजेडी की एक भी सीट नहीं है,
जी। जी।
जेडीयू के पास 16 सीटें हैं, 16 सीटें हैं, कांग्रेस को एक है।
सोलह सीटें हैं, कांग्रेस को एक है। हम्म।
तो Mahagathbandhan में देने के लिए अपने सहयोगियों को, अपने नेताओं को, जेडीयू के पास तो वैकेंसी ही नहीं है।
हम्म। जी।
कुछ उम्मीदवार बदले जा सकते हैं, जो बदले जाएंगे वह भी कहीं किनारा थामने की कोशिश करेंगे।
जी।
आरजेडी में कितनी बड़ी भीड़ है और आरजेडी इस विचारधारा से अब तक नहीं निकली है कि हम नए नेताओं की जमात को कैसे खड़ा करेंगे।
जी।
तो यह समस्या है। और BJP के पास 17 सीटें हैं, तो BJP के पास देने को 23 सीटें हैं।
जी। जी।
चिराग पासवान को ले आया गया है।
हम्म।
मैं फिर से कह रहा हूं कि चिराग पासवान एनडीए के हिस्सा होंगे और पशुपति पारस की पार्टी का विलय BJP में हो जाएगा, ठीक है ना, ऐसा ही होगा,
हम्म। जी। ऐसे ही समझौता होगा, क्योंकि चाचा भतीजा में वहां कोई मेल होने वाला नहीं है।
होना नहीं है।
जी।
लेकिन लड़ाई कहां फंसेगी? लड़ाई फंसेगी हाजीपुर। चिराग पासवान हाजीपुर को नहीं छोड़ेंगे। ऐसे में पशुपति पारस पैदल होंगे या पशुपति पारस समस्तीपुर जाते हैं भतीजे को पैदल कर, या फिर गोपालगंज पहुंचते हैं, यह देखने की बात होगी, ठीक है ना।
हम्म। जी। जी।
तो नहीं, जमुई है, जमुई तो अभी चिराग पासवान के हिस्से की सीट है ना, तो वह देखने की बात होगी।
जमुई भी है। जी।
तो देखिए BJP एक एक सीट के लिए बिसात बिछा रही है। उपेंद्र कुशवाहा को किस तरीके से, उपेंद्र कुशवाहा चले गए, उपेंद्र कुशवाहा ने जेडीयू को छोड़ दिया, उपेंद्र कुशवाहा ने Mahagathbandhan से अपने को अलग कर लिया, लेकिन इतने दिन गुजर गए, दो हफ्ते हो गए, आपने व्यवस्था क्या की?
जी।
आपने जवाब देने की क्या कोशिश की और जवाब देने में कमजोरी हो रही है। तब याद कीजिए कि किस तरीके से जीतन राम मांझी जब उस रात को याद कीजिए, जब जीतन राम मांझी Mahagathbandhan में शामिल हुए थे तो Nitish Kumar अशोक चौधरी को ले आए थे, उसी रात को ले आए थे घंटे भर में।
उसी रात ले आए थे। जी।
तो वह धार, वह प्रहार नहीं दिख रहा है Mahagathbandhan में।
हम्म। हम्म।
तो पहले चिराग पासवान, चिराग पासवान को जेड कैटेगरी की सुरक्षा दी गई, चिराग पासवान मंत्री भी बनाए जा सकते हैं, यह भी तय है।
जी। जी।
उपेंद्र कुशवाहा लाए गए, उपेंद्र कुशवाहा के लिए भी सीटें करीब करीब तय हैं, ठीक है ना।
तय।
कहां कहां काराकाट तय है, वाल्मीकि नगर की बात कही जा रही है, हालांकि वाल्मीकि नगर पर मुकेश सहनी की नजर भी है, ठीक है ना।
जी।
उजियारपुर यदि नित्यानंद राय छोड़ते हैं तो, तो यदि उजियारपुर नहीं छोड़ते हैं तो सीतामढ़ी की सीट है, ऐसी सीटें हैं, हाँ चार सीटें या पांच सीटें नहीं, वैशाली सीट तो उपेंद्र कुशवाहा के खाते में है, मुझे नहीं लगता है कि जाएगी।
तो वैशाली है, वैशाली है। नहीं, अगर वहां नित्यानंद राय लड़ते हैं तो
नित्यानंद राय वैशाली या सीतामढ़ी लड़ते हैं तो, तो देखिए मुकेश सहनी को। और आपने देखा जो मैं कह रहा हूं ना कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन शाहाबाद में कितनी बड़ी वैकेंसी पैदा करा दी BJP ने।
जी।
Meena Singh को, दिवंगत सांसद अजीत कुमार सिंह की पत्नी, पूर्व सांसद खुद भी रही आरा और विक्रमगंज से, Nitish Kumar के प्रति बहुत समर्पित थी, तो उन्होंने,
हम्म। हम्म। जी। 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 शुरू से लगाव रहा था, अजीत सिंह का ही लगाव था भाई।
हाँ अजीत सिंह का ही लगाव था।
हम्म।
तो देखिए कल Meena Singh ने इस्तीफा दिया और BJP में तेजी कितनी है।
हम्म।
कल इस्तीफा, मैं मानता हूं कि यह सब पहले से तय होगा क्योंकि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन काम होता है कि कल इस्तीफा हुआ।
हम्म।
Meena Singh ने कल कहा था कि हम अपने समर्थकों से बातचीत कर फैसला करेंगे, लेकिन इसके पहले ही BJP के बिहार प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Jaiswal आज उनके घर पहुंच गए और यह जानकारी भी उन्होंने खुद शेयर की अपने Facebook पेज के माध्यम से।
जी। हाँ, मैं गया था मिलने।
मैं गया मिलने। देखिए Mahagathbandhan में मिलने जाना होता है, मिलने जाने के लिए समय लेना होता है, समय लेने में कितनी परेशानी होती है यह बात समझी जा सकती है, किसी से छिपी नहीं है।
किसी छिपी नहीं है,
लेकिन देखिए यहां BJP के प्रदेश अध्यक्ष Sanjay Jaiswal खुद पहुंच जाते हैं Meena Singh से मिलने और विशाल सिंह से मिलने।
खुद चले गए।
साफ तौर पर न्योता दिया जाता है और यह बात भी बता दी जाती है Facebook पोस्ट के माध्यम से कि Meena Singh ने BJP के न्योते को कबूल कर लिया है।
जी।
तो देखिए एक एक सीट के लिए BJP की तैयारी चल रही होती है। अब जब हम Meena Singh की चर्चा करते हैं तो स्वाभाविक तौर पर आरा संसदीय क्षेत्र की चर्चा निकल जाती है, क्योंकि आरा के सांसद आर के सिंह हैं, BJP के हैं, केंद्र में मंत्री हैं। लेकिन जैसा कि आर के सिंह कहते हैं कि मैं नॉर्मल नेताओं में नहीं हूं, नहीं है, यह बात सही है।
हम नॉर्मल नेता नहीं है, जी।
कि आर के सिंह के पक्ष में BJP बिहार में कोई भी नेता नहीं है, क्योंकि वे नेता से बहुत दूर रहते हैं, अधिकारी रहे, ब्यूरोक्रेट रहे हैं।
जी। वो अधिकारी रहे हैं, गृह सचिव रहे हैं केंद्र सरकार में। जी।
तो सवाल यह पैदा होता है कि Meena Singh को लाया गया तो आर के सिंह का क्या होगा? क्या Meena Singh चुनाव लड़ेंगे? क्या विशाल सिंह चुनाव लड़ेंगे?
ये आर के सिंह बेटिकट होंगे।
नहीं, आर के सिंह बेटिकट होंगे। देखिए, ये तो भविष्य, यदि BJP ने कुछ प्लान किया है तो बिल्कुल सोच समझकर प्लान किया होगा।
जी। नहीं गैस आपको जी जी जी।
लेकिन हाँ, मैं कह दूं पहले कि आर के सिंह नेताओं के पसंद नहीं है, बिहार BJP के पसंद नहीं है, फिर भी केंद्र में मंत्री हैं क्योंकि नरेंद्र मोदी के साथ हैं।
क्या जी।
हालांकि आर के सिंह ने यह भी कहा कि नरेंद्र मोदी के सामने भी अपनी बात रखने में और इस्तीफा देने में मुझे देर नहीं लगता है, तो यह उनका गुमान है।
हाँ। नहीं लगता है। नहीं, लेकिन BJP तैयारी जिस तरह से कर रही है, आपको पता है एक बात चलती रहती है हमेशा, कई सारे लोगों का नाम चलता है।
जी। हम्म।
BJP ने ऐसी तैयारी कर ली है कि 70 प्लस लोगों को इस साल टिकट नहीं दिया, अगले साल टिकट नहीं दिया।
जी। हाँ, तो ऐसे तो कई लोग बेटिकट हो जाएंगे, अश्विनी चौबे हैं, आर के सिंह हैं।
जी नहीं तो ये लेकिन एक देखिए एक अलग मैसेज देने की तैयारी है ना कि हाँ सिर्फ युवाओं का दौर है, जो जिनका उम्र हो चुका है उनसे।
नहीं, मैंने क्या कहा, अभी जब हम Mahagathbandhan की चर्चा कर रहे थे, आरजेडी की चर्चा कर रहे थे, तो हमने कहा कि नए नेता पैदा नहीं करते हैं, क्योंकि उन्हें पुराने नेताओं से डर लगता है, उन्हें अपने मतदाताओं पर यह भरोसा नहीं होता है कि वे पुराने नेताओं को छोड़कर नए नेता के पास जाएंगे, या फिर यह डर समाये रहता है कि पुराने नेता जो है बागी बन जाएंगे।
हम्म, जी। हाँ। हम्म, जी।
तो जनता के बीच सीधा संवाद कि हम जो कहेंगे, और वहां क्या है, वहां मोदी की बात चलती है, वहां मोदी के नाम पर वोट मिलता है।
जी। हम्म, जी। हम्म,
मैं कुर्ने में देख रहा था, एक मांझी बस्ती में, मुसहरों की बस्ती में लोग वोट मांगने गए, दूसरी पार्टी के लिए वोट मांगा जा रहा था, लेकिन महिला ने, जो बिल्कुल गरीब महिला है, गैर पढ़ी लिखी महिला है, वह कहती है मोदी का पार्टी है ना, तो जो वोट मांगने वाला व्यक्ति है वह कुछ कंफ्यूज करने की कोशिश करता है, लेकिन वह महिला फिर से कहती है वोट तो मोदी को ही देंगे।
जी। जी। हम्म, जी। हम्म,
देखिए काम कैसे हो, वोट मोदी जी को ही देंगे।
वोट मोदी जी के देबै।
आप देखिए मुकेश सहनी को, मुकेश सहनी को कितनी लड़ाई हुई, क्या क्या नहीं कहा गया, लेकिन फिर से मुकेश सहनी अपने होते दिख रहे हैं।
जी। हम्म, हाँ, वाई प्लस सिक्योरिटी मिल गए।
वाई प्लस सिक्योरिटी मिल गई। आज मुकेश सहनी का तामझाम देखिए, आगे सीआरपीएफ, पीछे सीआरपीएफ, और आगे क्या होगा।
जी जी।
अब मुकेश सहनी की आवाज भी, बोल भी बदल रही है, हा?
हम्म हम्म
तो वहां ट्वेंटी फोर इंटू सेवन, तो इसलिए यह तैयारी में, और यहां इस बात का इंतजार, मतलब आपको जवाब के बदले जवाब देने की स्थिति कब पैदा करेंगे, और जो वोट टूट रहे हैं उन वोटों को कैसे जोड़ा जाए।
हम्म। नहीं, अगर आप सोच रहे हैं कि एक झटके में जोड़ लेंगे तो ये अब संभव नहीं है, पहली वाली बात है।
नहीं, आप देखिए ना कि जो हमने कहा कि आपके यहां मिलने में बड़ा वक्त लगता है, बाहर खड़ा होना होता है।
हम्म,
और यहाँ BJP जो देश की सबसे बड़ी पार्टी है, जिसकी सरकार केंद्र में है, जिसके नेता नरेंद्र मोदी हैं, उनके प्रदेश अध्यक्ष घर जाकर मिलते हैं Meena Singh से।
घर जाके मिलते हैं।
और जब घर जाकर मिलते हैं, अनुशासित पार्टी है, तो ऐसा नहीं है कि Sanjay Jaiswal अपनी मर्जी से गए होंगे।
जी।
जाहिर तौर पर, निश्चित तौर पर इसके लिए उन्हें ऊपर से ताकीद किया गया होगा, निर्देशित किया गया हो किया गया होगा, चाहे स्तर अमित शाह का हो, चाहे जेपी नड्डा का हो, क्योंकि वहां एक सिस्टम के तहत BJP के भीतर कोर कमेटी में वार्ता हुई होगी।
हम्म। जी।
तो पिछड़ती हुई Mahagathbandhan भी दिख रही है। Mahagathbandhan को यदि लड़ना है तो उसे अपनी तैयारी को दुरुस्त करना होगा एक एक सीट के लिए।
नहीं, BJP में क्या है ना, BJP में है हम, Mahagathbandhan में है मैं।
अंतिम में फेंका हाँ मैं
अगर मैं को हम संस्कृत में अनुवाद करें तो आता है मैं को अहम कहा जाता है। उस अहम को थोड़ा दूर करना होगा। जो
कोऑर्डिनेशन कमेटी की बात हो रही है ना आज से हो रही है।
बातें सिर्फ होती है, मांझी जी करते हैं, अखिलेश जी कर रहे हैं, अभी प्रदेश अध्यक्ष हैं वो कर रहे हैं, लेकिन होगा तब तो।
हाँ हाँ जी नहीं, कांग्रेस का भी घमंड तो आसमान पर आता है ना, तो यह भी देखना होगा।
देखिए अहम को दूर करना होगा। और जैसा गणेश्वर जी कह रहे थे, थोड़ा हमें सुधारा भी। BJP तो जोर शोर से होली की तैयारी इस साल भी कर चुकी है, होली मिलन समारोह हो रहा है, लेकिन अगले साल के लिए भी तैयारी
Mahagathbandhan के नेताओं ने कितनी होली पार्टी की है अभी?
अभी तक तो कुछ नहीं दिख रहा। अभी, अभी विधानसभा का सत्र चल रहा है।
नहीं ना, नहीं, विधानसभा का सत्र तो उनके लिए भी चल रहा है, BJP के लिए भी चल रहा है।
जी।
हाँ, तो वो तो होली मिलन कर रहे हैं, हजारों लोगों के साथ कर रहे हैं।
जी। जी।
आप क्यों नहीं रंग खेल रहे हैं भाई? आप क्यों नहीं गुलाल खेल रहे हैं? सीधे वोट मांगने के पहुंच जाइएगा।
क्या परहेज है आपको?
हाँ
देखना यह है परहेज क्या है और क्यों इतनी तकलीफ हो रही है, और अगर ऐसे ही दूरियां बढ़ती रही तो फिर आगे चुनौतियां बहुत हैं। थोड़ा सा कनेक्टिविटी को बढ़ाना होगा, थोड़े से लोगों से जो दूरियां बनी हुई है उसे घटाना होगा।
जी,
आप लाइफ से बन रहे हैं, अगर ऐसा करते हैं Mahagathbandhan के लिए ठीक होगा, नहीं तो मुश्किल और बढ़ेंगी और BJP धीरे धीरे ही काम करती है, बूंद बूंद से ही फिर घड़ा भर जाएगा और फिर बाद में समय नहीं मिलेगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।
धन्यवाद।